हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। आज मैं आई हूँ ऊपर छत पर करी पत्ता लेने के लिए, क्योंकि आज मैं जो रेसिपी बना रही हूँ ना, उसमें मुझे बहुत सारे करी पत्ते की ज़रूरत लगने वाली है। और आजकल देखिए बरसात का सीज़न है तो कितना अच्छा मतलब ऊपर हरा भरा सा सारे पौधे हो गए हैं, साथ में तितली भी उड़ रही है। आजकल छत पे आ जाओ तो नीचे जाने का तो बिल्कुल भी मन नहीं करता। मुझे पौधे तो वैसे ही बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो अभी तो फ़िलहाल मैं आई हूँ करी पत्ता तोड़ने के लिए, क्योंकि करी पत्ते की मुझे ज़रूरत है। तो आज मैं जो आप लोगों के साथ रेसिपी शेयर कर रही हूँ वो है पोड़ी मसाला, जिसे मतलब साउथ इंडियन डिशेज़ में बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। और साथ ही मैं एक प्याज टमाटर की एक चटनी बनाऊँगी, बहुत ही टेस्टी सी। तो पहले पोड़ी मसाला हम बना लेते हैं। इसके लिए मैंने पैन में डाल दिया है थोड़ा सा घी, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, हल्का सा ही डालना है। और इसमें मैं डाल दूँगी आधा कप उड़द की दाल, और ये मेरी अक्खा उड़द की दाल है। अगर आपके पास ये वाली दाल ना हो ना तो आप नॉर्मल जो दाल होती है उसका यूज़ कर लीजिए, बिल्कुल सेम टेस्ट आएगा। और साथ ही इसमें वन फोर्थ कप मैंने इसमें चने की दाल डाल दी है। और इसको अब हम हल्का कलर होने, चेंज होने तक भुनेंगे और बिल्कुल लो फ्लेम पर ही इसे भूनना है। जल्दीबाजी नहीं करिएगा, नहीं तो बिल्कुल भी टेस्ट नहीं आएगा। और साथ ही अब थोड़ा सा दाल का कलर चेंज हो गया तो उसके बाद मैंने इसमें डाल दिए हैं वन फोर्थ कप सफ़ेद तिल, जो कि बहुत ज़्यादा मतलब इस पोड़ी मसाले में ना बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग सा टेस्ट लेकर आते हैं। और बहुत ज़्यादा मतलब मुझे तो अब ये मसाला पसंद आने लगा है। पहले मैं नहीं बनाती थी, लेकिन जब से मैं बेटे के पास गई ना बेंगलोर, और बेटा भी वहाँ की चीज़ें खाने लगा है, तो अब सभी की डिमांड होने लग गई है वहाँ पे जो चीज़ें बनती है उसकी। तो वहीं पे मैंने ये खाया था और बेटा भी अभी आया हुआ है तो उसने ये बनवाया था मुझसे। तो वही मैंने अब इसके लिए मतलब डिश बना रही थी तो उसके लिए बनाया, तो इसीलिए आप लोगों के साथ भी ये रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो दाल और तिल सब हमारे भुन चुके हैं। अब उसी पैन में मैंने डाल दी है थोड़ी सी तीखी लाल वाली मिर्च और थोड़ी सी मैंने कश्मीरी लाल मिर्च डाली है। थोड़ी सी मैंने इसमें इमली डाल दी है, जिसके कि मैंने बिल्कुल सारे सीड्स निकाल दिए थे। और तीन डंडी के करीब मैंने इसमें जो है करी पत्ता डाल दिया है। करी पत्ता आप इसमें मतलब अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और भी ज़्यादा डालना चाहो तो डाल सकते हो। मतलब सारी चीज़ों का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। अब हमें इसे इतना भूनना है कि जो हमारा करी पत्ता है ना वो बिल्कुल सूख जाए और जो मिर्चें हैं वो भी एकदम क्रिस्पी हो जाए। मतलब मॉइस्चर उसमें बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए, ना करी पत्तों में ना मिर्चों में। मतलब करी पत्ता ऐसा हो जाना चाहिए जैसे कि सूखा हुआ हो। अब ये बिल्कुल ठंडी हो चुकी हैं सारी चीज़ें और एकदम करारी भी हो गई है, मतलब बिल्कुल अच्छे से भुन चुकी हैं। तो उसके बाद हम इसे पैन में डाल देंगे और इसे भी बिल्कुल धीमी आंच पर ही भुनिएगा, नहीं तो मिर्चें जल जाएंगी, करी पत्ता जल जाएगा और मॉइस्चर उनका नहीं सूखेगा और टेस्ट भी फिर उसका बिल्कुल भी अच्छा नहीं आएगा। अब इसको पहले हम पीस लेंगे।
और इसका बिल्कुल एक फ़ाइन पाउडर सा इसका हम बना लेंगे। और ध्यान से पीछेगा क्योंकि मिर्चें हैं तो मतलब एकदम से धांस चढ़ती है। अब ये देखिए एकदम इसका फ़ाइन पाउडर बन चुका है। अब इसके बाद जो हमने दाल और तिल भून कर रखे थे ना, वो हम इसमें ऐड कर देंगे। तो पहले हमने मिर्चें पीस ली क्योंकि इसके साथ पीसने से वो ज़्यादा अच्छे से नहीं पीस पाती तो इसलिए पहले हमने मिर्चें और करी पत्ता जो था उसको पीस लिया और अब हम इसको दाल डालकर इसमें पीस लेंगे। अब साथ ही मैंने इसमें थोड़ा सा हींग डाल दिया है, थोड़ा सा एक चम्मच के करीब मैंने इसमें डाला है नमक और बस इसको डालकर हम एकदम फ़ाइन इसका पाउडर बना लेंगे। और पिसते ही देखोगे ना आप इसमें बहुत ही ज़्यादा अच्छी सी खुशबू आ रही है क्योंकि इतनी सारी फ्लेवर वाली इसमें चीज़ें हैं तो बहुत ही अच्छी सी इसकी खुशबू आती है। और अब आप इसको एक किसी भी एयर टाइट जार में भर के रख दीजिए और फ्रिज में रखेंगे ना तो एक महीना तो ये आराम से मसाला आपका चल जाएगा। तो आप कोई भी ऐसी चीज़ बनाए जैसे थट्टे इडली वगैरह बनती है, डोसा बनता है तो उसमें ये मसाला बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है और उसका टेस्ट ही एकदम अलग हो जाता है। तो ये बना हुआ रखा रहेगा ना तो कोई भी आप चीज़ आराम से बनाकर मतलब बच्चों को खिला सकते हो, आप खुद खा सकते हो। तो ये हमारा जो पोड़ी मसाला था, ये बन करके तैयार हो गया। अब आपके साथ मैं शेयर करने वाली हूँ एक ऐसी चटनी जो बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। डोसे के साथ खाइए, चटनी के साथ खाइए, किसी भी चीज़ के साथ खाइए, बहुत ही अमेजिंग सा टेस्ट इसका आता है। तो अब ऑयल मैंने डाला है पैन में, साथ में मैंने इसमें डाल दी है थोड़ी सी उड़द की दाल, थोड़ी सी अब इसमें मैंने डाल दी है कश्मीरी लाल मिर्चें और इसको हम भून लेंगे। दाल का कलर जब तक कि चेंज ना हो जाए और मिर्चें अच्छे से भुन ना जाए। अब इसमें भी हमने करी पत्ते का यूज़ करना है तो करी पत्ता मैंने इसमें डाल दिया है, इसको डालकर भी हम भून लेंगे। अब इसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है एक मीडियम साइज़ की प्याज जिसको हमने स्लाइस कर लिया था और इसको हम थोड़ा सा इसी मसाले के साथ भून लेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, हल्का सा ही भूनना है। तीन चार मैंने इसमें लहसुन की कलियाँ ऐड कर दी हैं। आप लहसुन खाते हो तो डालिए, नहीं खाते हो तो आप इसे अवॉइड कर सकते हो। और बस थोड़ा सा मैंने इसमें नमक डालना है और थोड़ी सी मैंने इसमें हल्दी डाल दी है और उसके बाद इसको हम मसाला मतलब सारी चीज़ें मिक्स करके थोड़ा सा भुनेंगे। और नमक भी आप अपना मतलब देख लीजिए कि कितनी क्वांटिटी है प्याज वगैरह की, तो उसके अकॉर्डिंग ही इसमें डालें। और उसके बाद दो मीडियम साइज़ के टमाटर मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं। बस इन सारी चीज़ों को हमने मिक्स करना है अच्छे से। और उसके बाद हम थोड़ा सा इसको टमाटर हमें सॉफ्ट करने हैं तो थोड़ी देर के लिए हम इसको ढककर रख देंगे। पानी का हमें इसमें बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। तो अभी मैंने इनको ढककर रख दिया है और जैसे ये थोड़े सा सॉफ्ट हो जाएँगे तो एक बार इन्हें देख लेते हैं। ये देखिए अब काफ़ी पहले से ये सॉफ्ट हो चुके हैं तो अच्छे से इनको दबा दबा कर हमें मतलब बिल्कुल सॉफ्ट कर लेना है और बहुत ज़्यादा मतलब ये टेस्टी लगती है। तो आप डोसा बनाएँ तो कुछ भी चीज़ बनाओगे ना तो उसका स्वाद ही एकदम दुगना हो जाएगा। अब एक चम्मच मैंने इसमें ऐड कर दिया है इमली का पल्प और साथ ही एक चम्मच मैंने इसमें जैगरी पाउडर डाला है। अगर आप मीठा पसंद नहीं करते हो तो आप इसमें जैगरी पाउडर को अवॉइड कर सकते हो। बस इन सारी चीज़ों को ठंडा करने के बाद हम डाल देंगे एक मिक्सी के जार में और इसको हम एक बिल्कुल फ़ाइन पेस्ट इसका भी हम बना लेंगे। और ये सारी चीज़ें मैं आपको पहले शेयर कर रही हूँ क्योंकि जो अगली वीडियो आने वाली है उसके साथ ये लिंक करेगी। तो वो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो रहा था तो इसलिए मैंने पहले ये चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर कर दी हैं, तो इसलिए ज़रूर देखिएगा। नेक्स्ट वीडियो बहुत ज़्यादा अमेजिंग आने वाला है, बहुत ही बढ़िया रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। और ये देखिए हमारी जो चटनी है ये भी बन करके तैयार हो गई। और बस अब हम इसमें एक तड़का लगाएंगे टेस्टी सा। बहुत ही सिंपल सी है, बहुत जल्दी बन करके तैयार हो जाती है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी लगती है खाने में। ऑयल डाल दिया था, सरसों डाली है, हींग डाला है, हींग ज़रूर से डालिए, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और साथ ही दो साबुत मिर्चें डाल दी और थोड़ा सा करी पत्ता मैंने इसमें डाल दिया है। बस अब इसको चटनी के ऊपर हम डाल देंगे और ये हमारी फटाफट से एक चटनी बन करके तैयार हो गई है। तो आप इसे किसी भी तरीके से इसको यूज़ कर सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.